हेलो, इस वीडियो में आज हम computer gk के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर के आविष्कारक कौन है। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। Option A Von Neumann, option B J S Kilby, option C Charles Babbage या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है सी चार्ल्स बैबेज। इसके बाद कंप्यूटर का अगला जो क्वेश्चन है वो है आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम कब हुई। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए 1949 या ऑप्शन बी 1951 या ऑप्शन सी 1946 या ऑप्शन डी 1947। तो इसका जो सही आंसर है वो है सी 1946। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब से आई। तो इसका जो सही आंसर है वो है डी 1960 को कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति आई। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर का हिंदी में नाम क्या है। तो ऑप्शन ए गणना करने वाला, इसके बाद ऑप्शन बी संगणक, इसके बाद ऑप्शन सी गणना लगाने वाला या ऑप्शन डी परिगणक। तो इसका जो सही आंसर है वो है संगणक। संगणक जो है कंप्यूटर का हिंदी नाम है। इसके बाद कंप्यूटर का अगला जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है। तो ऑप्शन ए 5 दिसंबर या ऑप्शन बी 14 दिसंबर या ऑप्शन सी 22 दिसंबर या ऑप्शन डी सेकेंड दिसंबर। तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो है डी। तो यहाँ पे डी इसका सही आंसर है 2 दिसंबर। इसके बाद कंप्यूटर का अगला जो क्वेश्चन है वो है सीपीयू का पूर्ण रूप क्या है। तो option A central processing unit या option B central problem unit या option C central processing union या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, सीपीयू का पूर्ण रूप है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है निम्न में कौन इनपुट इकाई है। इसमें से इनपुट इकाई कौन है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। Option A mouse, option B keyboard, option C scanner या ऑप्शन डी इसमें से सभी। तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन डी, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है।
इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है वन किलोबाइट कितने बाइट के बराबर होते हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन ए 1024 बाइट्स या ऑप्शन बी 1024 मेगाबाइट या ऑप्शन सी 1024 गीगाबाइट या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए 1024 बाइट के बराबर वन के बी होता है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है वन मेगाबाइट कितने बाइट के बराबर होते हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन ए 1024 के बी या ऑप्शन बी 1024 एम बी या ऑप्शन सी 1024 जी बी या ऑप्शन डी 1024 टी बी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए 1024 के बी। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है वन गीगाबाइट कितने बाइट के बराबर होते हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन ए 1024 के बी या ऑप्शन बी 1024 एम बी या ऑप्शन सी 1024 जी बी या ऑप्शन डी 1024 टी बी। तो इसका जो सही आंसर है वो है बी 1024 एम बी। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटरों में प्रयुक्त आईसी चिप बनते हैं। तो ऑप्शन ए क्रोमियम से या ऑप्शन बी आयरन ऑक्साइड से या ऑप्शन सी सिल्वर से या ऑप्शन डी सिलिकॉन से। तो इसका जो सही आंसर है वो है डी सिलिकॉन से। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है इंटरनेट के पते में पद एच टी टी पी का सही विस्तृत रूप है। Option A higher text transfer protocol या option B higher transfer text protocol या option C hybrid text transfer protocol या option D hyper text transfer protocol. तो इसका जो सही आंसर है वो है option D hyper text transfer protocol इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है मल्टी प्रोसेसिंग होती है ऑप्शन ए एक प्रोसेसर द्वारा या ऑप्शन बी एक से अधिक प्रोसेसर द्वारा या ऑप्शन सी बिना किसी प्रोसेसर के या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी एक से अधिक प्रोसेसर द्वारा। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है सीपीयू में कंट्रोल, मेमोरी और तीसरा कौन सा यूनिट होती है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए माइक्रो या ऑप्शन बी प्रोसेसर या ऑप्शन सी आउटपुट या ऑप्शन डी अर्थमेटिक लॉजिक। तो यहाँ पे जो सही आंसर है अर्थमेटिक लॉजिक इसका सही आंसर है।
इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है सीपीयू के एएलयू में होते हैं, तो ऑप्शन ए रैम स्पेस, या ऑप्शन बी रजिस्टर, या ऑप्शन सी वाइड स्पेस, या ऑप्शन डी इसमें से सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है बी रजिस्टर। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए डिस्क यूनिट, या ऑप्शन बी मॉडम, या ऑप्शन सी एएलयू, या ऑप्शन डी कंट्रोल यूनिट। तो इसका जो सही आंसर है वो है ALU, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग हैं। तो यहाँ पे option A ALU control unit और रैम, या option B ALU control unit और रजिस्टर, या option C cache control unit या रजिस्टर, या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है बी, तो बी इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का फंक्शन है। ऑप्शन ए डेटा डिलीट करता है, ऑप्शन बी इनवॉइस बनाता है, ऑप्शन सी गणनाएं और प्रोसेसिंग करता है, इसके बाद ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है सी, गणनाएं और प्रोसेसिंग करता है, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर में अधिकांश प्रोसेसिंग किस में होती है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए मदरबोर्ड में, या ऑप्शन बी मेमोरी में, या ऑप्शन सी सीपीयू में, या ऑप्शन डी रैम में। तो इसका जो सही आंसर है वो है सी, सीपीयू में। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता है? तो यहाँ पे जो ऑप्शन है ऑप्शन ए प्रोसेसिंग, या ऑप्शन बी अंडरस्टैंडिंग, या ऑप्शन सी इनपुटिंग, या ऑप्शन डी आउटपुटिंग। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी अंडरस्टैंडिंग। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है प्रमुख मेमोरी किसके समन्वय से कार्य करती है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए इंटेल के, या ऑप्शन बी विशेष कार्य कोड, या ऑप्शन सी रैम से, या ऑप्शन डी सीपीयू से। तो इसका जो सही आंसर है वो है डी सीपीयू से।
इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे कहा जाता है। ऑप्शन ए सॉफ्टवेयर या ऑप्शन बी माइक्रोचिप या ऑप्शन सी एएलयू या ऑप्शन डी सभी कथन सत्य है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी माइक्रोचिप। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम है। Option A memory, option B data, option C output, option D input. तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी आउटपुट, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, तो ऑप्शन ए मेमोरी द्वारा, या ऑप्शन बी सीपीयू द्वारा, या ऑप्शन सी इनपुट और आउटपुट द्वारा, या ऑप्शन डी पेरिफेरल्स द्वारा। तो यहाँ पे इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी सीपीयू द्वारा। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है प्रोसेस्ड डेटा को कहते हैं। यहाँ पे ऑप्शन ए आउटपुट या ऑप्शन बी प्रोसेस या ऑप्शन सी इनपुट या ऑप्शन डी सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी प्रोसेस। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है सीपीयू का मुख्य घटक है। तो इसमें ऑप्शन ए कंट्रोल यूनिट या ऑप्शन बी मेमोरी या option C arithmetic logic unit या ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका आंसर जो है डी है, ये सभी सीपीयू के मुख्य घटक है। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो है मनुष्य की स्मरण शक्ति कंप्यूटर की तुलना में होती है। तो ऑप्शन ए सामान्य, ऑप्शन बी उच्च, ऑप्शन सी निम्न या ऑप्शन डी औसत। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए सामान्य, इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है मानव मन तथा कंप्यूटर में किसकी गति अधिक है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए कंप्यूटर या ऑप्शन बी मानव मन या ऑप्शन सी दोनों में बराबर या ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी मानव मन, इसकी गति जो होती है वो कंप्यूटर से बहुत ज़्यादा होती है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है ईडीपी क्या है। तो इसका जो सही आंसर है option A electronic data power या option B electronic data personnel या option C electronic data port या option D electronic data processing. तो ऑप्शन डी जो है इसका सही आंसर है इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग।
इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर में सूचना कहा जाता है, तो किसको कहा जाता है? ऑप्शन ए डेटा को, या ऑप्शन बी संख्याओं को, या ऑप्शन सी एकत्रित डेटा को, या ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी एकत्रित डेटा को सूचना कहा जाता है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर में डेटा किसे कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए चिन्ह को, या ऑप्शन बी संख्याओं को, या ऑप्शन सी दी गई सूचनाओं को, या ऑप्शन डी चिन्ह व संख्यात्मक सूचना को। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को क्या कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन ए एल्गोरिथम, या ऑप्शन बी इनपुट, या ऑप्शन सी आउटपुट, या ऑप्शन डी कैलकुलेशन। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी इनपुट इसका सही आंसर है। तो इस वीडियो में हमने computer gk के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।